मेरे बारे में जिस वक्त मैं Politics में रहा तो किसी ने कहा कि Govinda के संबंध यहाँ वहाँ। मैंने ये कहा कि भैया संबंध तो छोड़ दीजिए, अगर एक बिजनेसमैन का भी मुझे साथ दिया गया होता, किसी ने भी मेरा साथ दे दिया होता, तो आज ऐसा ही कैसे हो गया कि Govinda की ही फिल्म रिलीज़ नहीं हो रही है, फाइनेंसर ही नहीं मिल रहा है, मुझे किसी का साथ नहीं रहा। तो इतने समय बाद जिस वक्त प्रहलाद जी साथ दे रहे हैं, तो प्रहलाद जी साथ दे रहे हैं तो ये indirectly कहा जा रहा है प्रहलाद जी से कि भैया किस आदमी का साथ दे दिया आपने, Govinda का। मुझे एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन, मैं नाम नहीं लूँगा उसका, रात में एक बज के पाँच मिनट के ऊपर पार्टी में वो शराब पी आए और उन्होंने मुझसे कहा कि Govinda जी आपके साथ में मैंने और एक बहुत बड़े बिजनेसमैन ने मिलके इस तरह के आपके साथ घात-पात किए। मैं कहा मुझे विश्वास नहीं है, आप निकलिए। वो पूछने लगे कि मैं कह रहा हूँ और आप विश्वास नहीं कर रहे हो। मैं कहा मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि इस तरह के आडंबर और एक दूसरे में उलझा देने वाले लोग मैंने बहुत देखे हैं शहर में। मैं किसी के कहे में आता नहीं हूँ कभी, मैं हार्डवर्क करता हूँ और हार्डवर्क करता रहूँगा, वर्षानुवर्ष से करता आया हूँ। मेरा यह सोचना है कि जिसे जो भाषा इस्तेमाल करनी है, जो अपने आप को बहुत भाषावादी समझने लग गया है, कोई देखे या ना देखे अल्लाह देख रहा है, उसे ये समझ में आए उसकी भाषा के अंदर वो क्या कह रहा है, उसकी भाषा के बीच में वो क्या कह रहा है, लोग सब समझ-, समझते हैं, ऊपर वाला है देखने के लिए। मेरा ये सोचना है कि मंच तो प्रदान करें, कट्स की तो जगह देखी ही नहीं कहीं, कहाँ देख रहे हैं आप? जिसे जो भाषा इस्तेमाल करनी है, आज जो मंच पे आए, अरे जिसकी जरा भी मतलब जो पढ़ा लिखा नहीं है, जिसको ये पता ही नहीं कि वो भाषा क्या कर रहा है, वो जो आता है वो, अ, मोबाइल के माध्यम से जो कहना चाहता है वो कह देता है, अ, किसी नेता की परवाह कहाँ करता है वो, कहाँ करता है वो कि-, किसी नेता की। जब उसे देने के कहने का मौका दिया जा रहा है, तो जो आदमी आधा दर्जन स्टार लेके आया है फिल्म लाइन के अंदर, यार ये क्या लगा रखा है, ये डरा ही रहे हैं indirectly, this is, uh, ये डरा रहे हैं। और, uh, मुझे तो इसलिए ड-, कभी ये सब फालतू चीज़ों का मुझे भय इसलिए नहीं लगता कि मुझ पर कृपा रही है, ऊपर वाले ने करम तो किया हुआ है कि 100 करोड़ की आबादी में 100 हीरो नहीं है और 10 हैं उसमें, तो मैं Govinda हूँ साथ में, तो ऊपर वाले ने मुझ पर करम किया हुआ है। 29-30 वर्ष हो गए, मेरी दुकान तो कहीं मुझे प्रॉब्लम उस तरह से नहीं आई कि घर ही नहीं चला पा रहा हूँ, परंतु घर चला दे आदमी, थोड़ा बहुत काम कर ले, उसे इज्जत मिल जाए, इसका मतलब यह है कि 9 वर्ष उसे मंच ही आप दे, मतलब मंच ही नहीं दे रहे हैं यार, ये क्या हो गया, 10 वर्ष हो गया।
Govinda जी, मैं सॉरी डिस्टर्ब कर रहा हूँ।
आपके जो प्रोड्यूसर हैं प्रहलाद जी, इनके साथ मैंने 16-17 फिल्में की हैं, जिसमें से 15 सुपर डुपर हिट हैं। लाखों करोड़ों रुपया खर्चा करते हैं, ये सोचते भी, इनका बजट ही नहीं होता है। बजट तो बाद में बनता है जब फिल्म चलती है कि नहीं चलती है। लेकिन मैं हमेशा एक ही बात कहता हूँ, अगर आप रामायण लिख रहे हैं और उसमें राम का शब्द नहीं यूज करेंगे तो कैसे लिखेंगे सर? नहीं लिख सकते ना। मैं एंड में चिल्ला के बोलता हूं पिक्चर में जय श्री राम, और आप देखना पूरा थिएटर खड़ा होके बोलेगा जय श्री राम, क्योंकि इतनी क्लीन भगवान, औरत की इज्जत, बहन की इज्जत, माँ की इज्जत, सब कुछ है सर। एक कलाकार है, हमने बहुत विलन के रोल किए हैं, क्या क्या नहीं किया सर, सब कुछ किया है। सेंसर को मद्दे रखते हुए सब पास हुआ है। इसमें हमारा हीरो है जो डबल रोल कर रहा है, एक, एक राम है और एक, अ, ब-, थोड़ा सा नेगेटिव है, लेकिन वो सब एंड में सुधरते हैं, फैमिली साथ हो जाती है। सर आप ये जो काटेंगे, मेरे हिसाब से ये तो पूरा ही एक प्रोड्यूसर पे इतना दबाव हो जाएगा कि आइंदा वो अच्छी सोच वाली फिल्म कैसे बनाएगा सर। आप बड़ी-बड़ी फिल्मों को पास करते हैं क्योंकि आपको खौफ है, आप उनके लिए कुछ लिखते हैं, कुछ करते हैं, तो ये गलत है मेरे हिसाब से। Media understand Pahlaj Nihalani, they understand कि what is his stake, what all is given in this film industry. Films which are super duper hits, film to the standard of today, the biggest hit in century was Aankhen. इतनी आज के दौर में फिल्म बनाना बड़ा मुश्किल है जो वापस फिल्म बना रहा है, क्योंकि चंद ही लोग हैं जो सब थिएटर लेके बैठे हैं, और ये फिल्म बहुत अच्छी है। और I don't think he is a fighter and we have the best people, the media is there. I think मैं मीडिया से पूछूंगा आपको कुछ लगा तो आई, I feel कि मीडिया को हमारा साथ देना चाहिए। Thank you.
मुझे ऐसा माहौल नज़र आ जाए जो मैंने फिल्में देखी है कि जैसे, अ, मैंने फोर्टीज़ की फिल्में देखी हैं, मैंने वो टाइम भी देखा है जिसमें सेवेंटीज़ की फिल्में देखी हैं, मैंने एटीज़ की फिल्में देखी हैं, मैंने अभी नाइन्टीज़ की फिल्में की, सब ला-, मतलब लाइन में सुपर हिट रही हुई है। अब ऐसे में इससे बहुत ज़्यादा फिल्मों में मैंने देखा है, ये एकदम से वही पॉइंट पकड़ ले रहे हैं जो लोग चाह रहे हैं कि ये कटेगा तो ये फिल्म नहीं चलेगी, जो फिल्म नहीं चलेगी उसे बहुत ज़्यादा थिएटर दे दो, जो चलेगी उसे थिएटर ही नहीं दो। लग रहा है कि इस पॉइंट पे हंसी आ जाएगी उसे काट के निकाल दो, लग रहा है कि ये पॉइंट पे चल तो नहीं जाएगी पिक्चर किसी की, क्यों कि चलानी ही जो है किसी एक वर्ग की एक ये भूमिका मुझे नजर आती है कि वही चाह रहा है कि ये बाकी जितने हैं ये आउट हो जाए, मेरा ऐसा सोचना है। तो ये बाकी में जो डाल रहे हो, ये बाकी में पहलाज निहलानी कहां से आ जाएंगे भाई? मेरा ऐसा सोचना है कि this is जो लोग वर्षानुवर्ष काम करते आए हैं, कितने आर्टिस्ट लेके आए हैं, आज हम जैसे जो आर्टिस्ट हैं, आदरणीय शक्ति कपूर जी जो कह रहे थे कि अठारह उन्नीस पिक्चरें की उन्होंने, ऐसे में जिस आदमी के साथ काम किया हुआ है वो वो कह रहे हैं कि यार ये क्या हो रहा है शहर में, माहौल अच्छा नहीं है ये फिल्मों के लिए। ये।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।